आज मैं ठेके की खेती के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ। कुछ मेरे भाइयों का सवाल था कि ताऊ जी ठेके पे खेती कैसे होती है या ठेके पे ज़मीन कैसे मिलती है। जैसे जिस खेत में मैं खड़ा हूँ, ये हमारे परिवार का ही है, वो शहर में रहते हैं, खुद कर नहीं पाते क्योंकि इतनी दूर से आना शहर से पंद्रह किलोमीटर, मेहनत बहुत पड़ती है, गर्मी में कौन कहाँ जाएगा। करके भी देखी है उन्होंने, उन्हें कुछ बच नहीं पाया। कारण क्या है, सारा काम किराए का कराना। तो फिर उन्होंने परेशान होकर ये ज़मीन ठेके पे दे दी। अब ये जिसने ठेके पे ले रखी है, मान लिया एक साल के लिए है या दो साल के लिए है या तीन साल के लिए है, तो इसमें रेट फिक्स हो जाएगा। जैसे मान लिया हमारे यहाँ छः सात हज़ार का रेट चल रहा है कच्चे बीघा, बीघा है हमारा पौने सात बीस का, आठ सौ चालीस मीटर मान लो, या एक हज़ार तीन चार गज ऊपर बैठता है, हिसाब लगा लेना। कुछ गाँवों में पाँच बिस्से का बीघा होता है, एकड़ होता है हमारा पाँच बीघे का। मान लिया एक एकड़ लगा लो, पाँच बीघे हो गया, तो छः के रेट में पाँच छंग तीस हज़ार रुपये एकड़ होगी। आप इसे लेकर एडवांस पैसा लेते हैं आजकल तो, एडवांस पैसा दो और अपनी मर्जी की खेती कर सकते हो। ये तो गांव है, लोगों ने तो बड़े बड़े फार्म, हज़ारों बीघे फार्म ठेके पे लेकर खेती कर रहे हैं, बड़ी बड़ी पार्टियां, और उनके फोर बाई फोर ट्रैक्टर खड़े हैं बड़े बड़े। उनका सारा जीवन ठेके की ज़मीन में चला गया और वो परिवार को पाल रहे हैं, बहुत तकड़ी कमाई कर रहे हैं। गाँवों में तो ज़मीन थोड़ी मिलती है, किसी का पाँच बीघे खेत मिल गया, किसी बिरला का चक मिल गया बीस बाईस बीघे का, तो गनीमत है। तो आप बात कर सकते हैं, लेकिन पहले ये प्लान बना लें कि हमें करना क्या है। हाँ, एक बात और है, अगर आप शहर में रहते हैं और आपके दिमाग में कीड़ा कुल बुला रहा है कि मुझे खेती करनी है, क्योंकि कुछ मेरे भाई जो खेती नहीं करते ना या नहीं जानते इसके बारे में, वो सोचते हैं किसान बड़ा बहुत रईस आदमी है, उसके पास ट्रैक्टर भी हैं, दो दो ट्रैक्टर हैं, बैल है, भैंस है, गाय है, दूध वो घर का पीता है। भाइयों, आपको पचास साठ रुपये लीटर दूध मिल जाएगा शहर में, लेकिन गांव में नहीं मिलेगा। अगर गांव का दूध हम किसान हिसाब लगाएं तो हमारा सौ रुपये लीटर से महंगा पड़ रहा है, क्योंकि पैंतालीस किलो का चोकर का कट्टा नौ सौ रुपये का है, खड़ की बोरी साढ़े चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये की है, पैंतालीस पचास किलो की आ रही है आजकल। चने की चूरी वो पचास किलो बोल रहे हैं, लेकिन दो किलो कम लिख रहा है, वो भी चौदह पंद्रह सौ रुपये से कम नहीं है। तेल सवा सौ रुपये लीटर है। तो ये सब चीज़ें जो है ना, सब मोल की होती हैं बाज़ार की, और पशु को खिलानी पड़ती हैं, तब पशु दूध देता है। और वो दो एक महीने दूध इस स्पीड पे देगा, जरा सी सेवा कम होगी तो लात मारनी शुरू कर देगा, एक समय हो जाएगा।
तो ये कुछ सपने होते हैं मेरे भाइयों के जो शहर में रहते हैं, किसान से दूर रहते हैं। एक साल में गुब्बार निमट जाएगा उनका। कुछ मेरे भाई सलाह देते हैं, चलो भाई पॉली हाउस बनाएँगे, फाइनेंस होगा बैंक से। अब क्या जीप काट के जिनके पॉली हाउस थे, फूल बिक नहीं पाए, किसी ने सब्जी की वो होटलों में जा नहीं पाई कोरोना की वजह से। कुछ तो मरने की हालत में हैं, इतने डिप्रेशन में आ गए। तो भाइयों, लोन का बिजनेस ना करें, वो आपकी अपनी समझ है, मैं तो अपने विचार बता रहा हूँ। सब्जी घिया चार रुपये किलो बिक गया, लोगों ने जोत दिए खेतों में। हम सोचे हैं बांस पे चढ़ा के ऊपर बहुत मज़ा ले रहा है, कोली भर कर रोने को तैयार है सामने वाले की सब्जी वाला। रही ये आप सोचते हैं गन्ने में बहुत बड़ी इनकम है, हम ठेके की खेती लेकर गन्ना करेंगे। गन्ने के लिए तीन साल को कम से कम आपको ज़मीन ठेके पे लेनी पड़ेगी, उसका एडवांस देना पड़ेगा, सारा बीज जुताई खाद आपके पास अगर सारे साधन नहीं है मोल लेने पड़ेंगे। सबसे बड़ी समस्या आएगी गन्ने का आपका मिल पर बॉन्ड नहीं है। अगर हमारा सवा तीन सौ रुपये जा रहा है जिसका किसान का बॉन्ड है, तो आपका वहाँ नहीं जाएगा, पर्ची मंगी कोई नहीं देता। मिलों में भाई सख्ताई है बहुत ज़्यादा। तो आजकल क्या हो रहा है, कलेसरों में डालते हैं कोल्हुओं में, वहाँ डेढ़ सौ दो सौ रुपये का रेट मिलता है। माइनस में जाओगे, डिप्रेशन में आ जाओगे, जो तुमने लगाया वो भी वापस नहीं होगा। एक हमारे रिश्तेदार ने मिलिट्री फार्म एक सौ सत्तर बीघे ठेके पे ले लिया, पैसे चू चू कर रहे थे उसमें, और वो बोली बोल के दस हज़ार रुपये बीघा ले गया। और जी ये लगा लो जी, उसने जो वो <clears throat> मेरे ख्याल में बारह तेरह लाख में मिली ज़मीन, वो ज़मीन जो है मुझे लग रहा है अब वो धान लगा रहा है, फिर कहेगा मैं आलू लगाऊंगा, ये है वे है। आलू का भाव आपका अच्छा मिला, ज़रूरी नहीं है अगले साल भी अच्छा मिले, सारा बीज मोल लेगा। तो उस पर जब वो दस लाख थे ना, वो उसने एडवांस जमा कर दिए, और मुझे लग रहा शायद वो उन पैसे को भी इकट्ठा ना कर पावे, क्योंकि सारा काम किराए का, लेबर ठेके पे आपको छतरी लगा के धूप में खड़ा रहे सारे दिन, दो बजे रोटी मिलती है उसे। तो अभी तो वो खुश है, अभी कुछ नहीं करा, लेकिन वो अंदर अंदर पछता रहा है। तो जिसके पास पैसा आ गया ना, उसके दिमाग में, क्योंकि आजकल प्रॉपर्टी का काम भी ठंडा चल रहा, बात उनकी भी सही है, सोच ले खेती ले लो, खेती कर लो, पैसे वे थाम नहीं पा रहे बैंकों में, किसी को दे नहीं सकते ब्याज पे, क्योंकि ब्याज लें पाँच रुपये सैकड़ा का, पाँच का वापस नहीं आता, एक या दो में वे दे नहीं सकते। बात सम्मान की है। अगर वो उस पैसे को जब बैंक से उन्हें चालीस पचास पैसे मिलते हैं ब्याज के। तो मेरे भाई एक रुपया सैकड़ा पे दे दो। रुपया सैकड़ा कम नहीं होता, दो पे दे दो, हद है। कोई तुम्हारा पैसा भी नहीं मारने का। वो सबसे बढ़िया, तुम्हें दो परसेंट खेती में नहीं मिलेगा। ज़्यादा बात मैं कहता नहीं। अगर ज़्यादा <clears throat> सपने साकार करने हैं तो थोड़ी सी ज़मीन बो के देखो, भाइयों पता लग जाएगा। क्योंकि किराया इतना बैठ जाता है, इसलिए किसान को ये सोच खरीदने पड़ते हैं। सारा काम किराए से नहीं होता। दोस्तों, कुछ बात अधूरी रह गई हो तो कमेंट कर देना, मैं अगली वीडियो में बता दूंगा। नमस्कार। और हाँ, एक बात ध्यान रखना, अगर आप ज़मीन ठेके पर ले रहे हैं, कितना भी खास हो, तुम्हारा रिश्तेदार हो, भाई हो, दोस्ती बिगड़ जाएगी। जितने दिन का समय है, दस रुपये के स्टाम्प पे लिखवा लेना, चार आदमियों के बीच में बैठ कर। मेरी साल धोखा हुआ है। मेरे खास थे, मैंने बहुत की ज़मीन ठेके पे लेगा, आड़ू धान का काम किया है, जिससे तीन साल में ली, कंप्यूटर मांझे लगाए, मेहनत बहुत तकड़ी करी। पड़ोसी जान लगे, भाई हम क्या भाव है, उनका यो रेट है, उनको हम और एक हज़ार रुपये ऊपर दे देंगे। उनका दिमाग ख़राब हो गया। फसल देख के उनके <coughs> सपने कुल मुलान लगे कि इससे तो ऐसी फसल तो हम भी कर लेंगे। तो भाइयों, पहले लिखित में करना, जो भी तय करना, उसके बाद में पैसा देना। कड़वा सत्य है ये। नहीं तो तुम ले लो ज़मीन, वे तो राज्यों कह दे भैया भी लिखित में नहीं कुछ नहीं, तो विश्वास है, जुबान है। नमस्कार।